Hello friends and my dear students, welcome to our channel, मैं राजेंदर मुणलोई आपका हमारे चैनल पर स्वागत करता हूँ जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमारे चैनल के माध्यम से class 12 English के question bank को हम स्वालू कर रहे हैं जिसमें जो हमारा writing skill वाला section है, उसके कुछ question के answer में आपके लिए लेकर आया हूँ पिछले वीडियो जिदिया आपने नहीं देखे हैं, class 12 English question bank के solution के तो उनको जरूर देखेगा मैंने playlist बना दी है साथ ही हमारे चैनल के माध्यम से daily रात को 8 बजे हमारी live class लगती है, जिसमें question practice हम कर रहे हैं तो आपकी exam के point of view से वो काफी महत्पून है, तो आप उसको भी जरूर देखेगा चलिए, question है, write a letter to your father requesting him to send you RS 9000 मतलब money order के लिए letter लिखना है, जिसमें 9000 रुपे का आपको दरसाना है कि 9000 रुपे आप money order करवाना चाहते हैं to purchase books, school and hostel fee, ताकि आप किताबे खरीच सके, school की fees और hostel की fees भर सके, ठीक है, तो इसके answer की ओर चलते हैं देखे, जब भी हम letter writing की बात करते हैं, तो जब भी हम answer लिखें, तो सबसे उपर sender का address आता है, मतलब जो पत्र लिख रहा है उसका तो यहाँ पर address दिया गया है, केंदरी विध्याले, नेपा नगर MP, और sender के address के just बाद में फिर आता है, date, मतलब किस तारिक के दिन पत्र लिखा गया है, ठीक अब आगे बढ़ते हैं, my dear father, ठीक है, application idiom लिखते हैं, तो उसमें respected sir लिखते है I am sure that you will be delighted to know that I have secured first position in terminal test, I am sure that you will be delighted, मैं इस बात से sure हूँ, कि तुम्हें जानकर बड़ी खुसी होगी, delighted मतलब खुस होना, अनन्दित होना That I have secured first position in terminal exam, मतलब जो मेरी त्रे मार्सिक परिक्षा हुई थी, उसमें मैंने पहला इस्थान प्राप्त किया है, यह बात जानकर आप काफी खुस होंगे I assure, assure का अर्थ होता है आस्वस्त करना, किसी को विश्वास दिलाना You that, I shall try my best to secure very good marks in my final examination, कि मैं वार्सिक परिक्षा में भी अच्छे नंबर प्राप्त करूँगा I have to buy books, मुझे किताबें खरीदना है, या खरीदना होगी, and pay hostel fees, और मुझे hostel की fees भी भरना है So, इसलिए, kindly send me RS 9000, मतलब मुझे 9000 रुपे भेजने की एक रपा करें Please convey my regards to mom and love to Juhi Regards का अर्थ होता है, जिसे हम कहते हैं, कि मा को चरण इसपर्स, या पिताजी को चरण इसपर्स, तो regards और Juhi को प्रेम मेरी तरप से, Juhi छोटी बच्ची होगी फिर last में हम लिखते हैं, your affectionately, ठीके, यहाँ पर आप एक word का use, जिसे हम letters, application वगरा लिखते हैं, तो हम confused हो जाते हैं, कि lovingly लिखे हैं, sincerely लिखे हैं, क्या लिखे हैं तो एक faithfully एक ऐसा word है, जो सभी जगे आपको काम देता है, तो आप सिर्फ जो school की हम application लिखते हैं, उसमें obediently लिखना है, और बाकी सब में आप चाहें अगर तो faithfully का use कर सकते हैं, और last में आपका नाम, question में यदि नाम दिया गया है, तो आपको नाम लिखना है, नहीं दिय जा गया है, तो फिर आपने हिसाब से कोई सा भी लिख सकते हैं, ठीक है दोस्तों, next question की और चलते हैं, अगला question है हमारा, write a letter to your father requesting him to permit you to attend the tour of Punchmadi, मतलब आपको अपने पिताजी को एक पत्र लिखना है, जिसमें आप request कर रहे हैं कि school की तरफ से जो Punchmadi के लिए tour है, उस tour म इंदोर MP, 7th February 2020, 2021, 2022, यह न, तो यह date आती है, सबसे बहले सेंडर का address, फिर date आती है, उसके बाद में हम लिखते हैं, salutation, salutation में आता है, my dear father, my dear father लिखने के बाद में अगली lines हम लिखेंगे, I am fine here, मैं यहाँ ठीक हूँ, and hope the same for you all, और उमीद करता हूँ कि आप सब भी वहा पंचमडी, हमारा विध्याले पंचमडी के लिए टूर का आयोजन कर रहा है, a nearby historical location, जो कि एक historical एतिहासिक location है, I also want to join the tour, और मैं भी उस टूर को जोइन करना चाहता हूँ, please give me the permit to go with my schoolmates, मुझे अनुमती दें कि मैं मेरे schoolmates के साथ टूर को जोइन कर सुकूं, और वहाँ ज विच्चक भी हमारे साथ रहेंगे, हमारी taking care करने के लिए, take care का आर्थ होता है, देखभाल करना, kindly don't be worried, और आपको चिंता करने की ज़रुवत नहीं है, give my love and regards to ma, मा को मेरा चरण इस पर से कह सकता है, और मेरा प्रेम देना, your lovingly rages, question में यदि नाम दिया गया है, कि आपका नाम यह है, तो आपको वही नाम लिखना है, यह भूलना नहीं है, next question के ओर चलें, question number है, you are prehansi, आप prehansi है, the head girl of your school, school के आप head girl है, जैसे monitor होता है उस परकार से, draft a notice to inform the students about a picnic that your school is going to organize, मतलब आप head girl है, तो school picnic के लिए, एक आपको notice तयार करना है, giving all necessary details is not more than 50 words, और जो भी detail आपको देना है, वो 50 अब्दों के अंदर ही होनी चाहिए, तो जो notice होता है, notice में सबसे उपर हम notice लिखते है, notice के just बाद में heading आती है, कि यह notice किसलिए है, तो picnic के लिए है, तो for picnic लिखेंगे, उसके बाद में हम date लिखेंगे, कौन सी date है यह, यह word date है, जिस दिन notice लगाया गया है, ठीक है, word date लिखेंगे, उसके बाद में लिखेंगे, body of notice है, तो the principle is pleased to allow the students of the school to go picnic to सूरजकूंड, सूरजकूंड एक जगे का नाम है, वहाँ पर picnic पर जाना है, तो इसलिए आप सभी को notice दिया जा रहा है, मतलब जानकारी दी जा रही है, प्राचारी महोदे के द्वारा, on Sunday, रईवार के दिन, 25th of August, 25 अगस्त, 2020 लिख सकते हैं, 22 लिख सकते हैं, स्री आरके, गुपता, lecturer of commerce, मतलब commerce के जो हमारे विख्याता है, lecturer है, will accompany them, हमारे साथ कोन रहेंगे, जो commerce के lecturer है, वो भी रहेंगे, those who are willing to join the picnic party, should give their names allow with a deposit of 500 rupees, each to the undersigned last state by 20th August, 2021, लिख सकते हैं, the amount includes bus fare refreshment, मतलब आपको ये बताना है कि कोन-कोन जाना चाते हैं, और जो भी जाना चाते हैं, उन आपको 500 rupees जमा कराना है, जिस वो और 500 rupees में क्या रहेगा, bus का किराया रहेगा, fair fair का अर्थ हो थे, भाड़ाया किराया, और refreshment, refreshment का अर्थ होता है, हलका पूल का भोजन करना, नास्ताबानी करना है, स्वलपाहार करना, उसको बोलते हैं, refreshment, रवीना कपूर, रवीना कपू यह fancy dress competition का question दिया गया है, उस question का answer है, तो सबसे उपर school का नाम आएगा, जहां पर यह competition है, तो सुभास Memorial Senior Secondary School, यह ना, सियोनी, notice दिया गया है, dance and drama club, date दी गई है, उसमें लिखा गया है, the dance and drama club of our school is holding a fancy dress competition, for students of all classes in third week of August, मतलब, अगस्त महा के तीसरे सप्ता हमें, सभी का अक्षाओं के लिए fancy dress competition रखा गया है, ठीक है, those interested to participate, are requested to give their names to undersigned, lested by 10th of August, मतलब, 10 अगस्त के पहले, वह चात्र शात्र हैं, जो कि इसमें सभागीता, माफ की जाव, participate करना चाते हैं, उनसे निवेदे नहीं कि वह अपना नाम signature के साथ दे हैं, ठीक है, नाम है राधा, जो की है, secretary, dance and drama club, ठीक है दोस्तों, तो आज के इस वीडियो में हमने आपके जो section B है, that means writing skill वाला जो matter है, वो लगबग हमने solo कर दिया है, और भी आपको इसी प्रकार के important letter, application, report, composition वगेरा, आपको चाहिए हैं, जिसे importance of English हो ग गया, debate competition हो गया, road accident हो गया, यह ना, तो grammar for all के नाम से जो playlist बनी हुई है, ठीक है, उस playlist में देखिएगा, तो previous year में जो भी important writing skill के matter पुछे गए हैं, वो सब आपको वहाँ पर मिलेंगे, तो उसको check करना ना भूलिएगा, साथ ही आपके जो friends से हैं, relative से हैं, classmates से हैं, उनके पास भी please videos को share कीजिएगा, ताकि वह भी अपनी तैयारी अच्छे से कर पाएं, thank you very much for watching and please take care of yourself.